ये है सबसे लेटेस्ट और सबसे प्रीमियम क्वालिटी का किंडल एमेज़ॉन किंडल ओएस इस वीडियो में मैं इसकी अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ और आपको इस किंडल के खास फीचर्स के बारे में बताऊंगा देखते रहिए नमस्का दोस्तों मैं हूँ गोगी और ये है किंडल ओएस जो एमेज़ॉन पर अविलेबल है की स्पेसिफिकेशन बॉक्स के ओपर क्लियरली मेंशन किया हुआ है इस किंडल की खास बात ये है कि ये साथ इंच के स्क्रीन के साथ में आता है तो ये है किंडल ओएस जो दिखने में दूसरे किंडल से बहुत ये अलग है देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें और क्या-क्या मिलता है यूजर मानल वरन डिकाड ये सारी चीज़ें आपको बॉक्स के अंदर मिलेगी जैसा कि आप देख सकते हैं जो kindle है दूसरे kindles के मुकाबले बहुत ही अलग है इसे एक book shape की तरह बनाया गया है unique design है काफी slim है और इसका जो वजन है वो है तकरीबन 194 grams इस kindle का एक भाग बहुत ही पतला है यहाँ पर आप देख सकते हैं micro usb port दिया गया है इसमें जो built-in battery है उसे charge करने के लिए और यहाँ पर दो buttons दी गए है previous page और next page को जाने के लिए आप इस kindle को इस तरीके से पकड़ सकते हैं या फिर अगर आप left-handed है या right-handed है तो accordingly इस kindle को पकड़ सकते हैं इसका जो screen है automatically adjust हो जाएगा मतलब जो orientation है वो change हो जाएगा जब कभी आप एक नया kindle खरीते हैं तो आपको setup process के तुरू जाना पड़ता है और आपका Amazon account है उसका इस्तमाल करके आपको ये जो kindle है उसे register करना पड़ता है orientation तब तक नहीं change होगा जब तक आप इस kindle का पहली बार setup नहीं कर देते हैं तो यहाँ पर मैं जो setup का process है उसे मैंने शुरू कर दिया है इसके पहले मैंने तीन kindles का review किया था वो भी आप देख सकते हैं इस kindle की खास बात 7 इंच का screen, adaptive front light काफी slim है, battery life बहुत ही जबर्दस्त है आपको काफी हफतों तक चल जाएगी और यह देखिए, orientation change हो गया है इसका design इस तरीके से बनाया गया है कि जो भारी भाग है, उसे आपको इस तरीके से पकड़ना है जैसे आप एक किताब पकड़ते हैं और जो screen का orientation है, वो automatically change हो जाएगा जिस तरीके से आप उसे पकड़ रहे है वाइफाई है, इसमें built-in और वाइफाई का जो setup है, वो मैं complete कर देता हूँ फिलाल तो मैं वाइफाई variant इस्तमाल कर रहा हूँ, लेकिन ये वाइफाई प्लस 3G variant में भी आता है ये लिजे मैंने वाइफाई का setup कर लिया है और जब कभी आप kindle को पहली बार इस्तमाल करते हैं, तो आपको एक guide के थुरू लेके जाता है, जहां पर आपको बहतर idea मिल जाता है कि आपको kindle को किस तरीके से इस्तमाल करना है ये kindle को आप left hand में या right hand में पकड़ सकते हैं, जो भारी भाग है उसी को पकड़ना है जो पतला भाग है उसे नहीं पकड़ना है तो जैसे आप उसे पकड़ेंगे उस तरीके से जो screen का orientation है वो change हो जाएगा, यहां पर button दिया गया है, और यह देखिए जो भारी भाग है और जो पतला भाग है कितना पतला है, तो यह जो design है, आपको एक तरह से एक book का feel देता है, जब कपी आप इसे पकड़ते हैं ऐसे लगता है, जैसे कि आपने किताब पकड़ी हो अगर आपने कभी kindle का इस्तमाल किया है, तो जितने भी books आपने पुराने वाले kindle पर download किये थे वो सारे के सारे आपको cloud पर मिल जाएंगे और जो भी नया kindle आप इस्तमाल कर रहे हैं, अगर आपने उस book पर tap किया, तो वो जो book है फिर से download हो जाएगा, आपके नए kindle पर इस kindle पर भी e-ink technology का इस्तमाल किया गया है, यह जो display है, इसे आप बहुत सारे lighting conditions में बड़ी आसानी से देख सकते हैं, इतना ही नहीं, आप इसे जो screen है, इसे धूप में भी बड़ी आसानी से देख सकते हैं और जो भी content है, इसके उपर बड़ी आसानी कर सकते हैं, लेकिन जो comics है, यह सारा का सारा monochrome में होगा, black and white में होगा इस kindle में आपको सबसे ज़्यादा space मिलता है, 8GB का internal storage space, जिसका मतलब यह है कि आप बहुत सारे books इसमें store कर सकते हैं और सबसे अची बात यह है कि यह waterproof है दो मीटर तक पानी के अंदर एक घंडे तक इसे आप डुबा के रखेंगे fresh water के अंदर, तो भी इसे कुछ नहीं होने वाला है मतलब कि आप इसे बीच के उपर ले जा सकते हैं, या swimming pool के पास पढ़ सकते हैं, कोई issues नहीं है इसकी बैटरी वैसे 2999 रुपए तो ये किंडल आपको कैसे लगा इसके बारे में हमें जरूर बताईए इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद